दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार बेल्ट्रॉन में जो भर्ती निकाली गई है डाटा एंट्री ऑपरेटर की और स्टेनोग्राफर की, उन दोनों पद के लिए जो है Syllabus क्या है। देखिए, दोनों पद का Syllabus सेम रहने वाला है। जो रिटन एग्जाम होने वाला है 60 मार्क्स का, उसका Syllabus क्या रहेगा हम डिटेल में चर्चा करेंगे Syllabus को। और मैंने आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही वीडियो बना के बताया हुआ है कि इन दोनों vacancy के लिए जो है 60 मार्क्स के जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं एमसीक्यू, और ये एमसीक्यू जो होता है ये नो निगेटिव मार्किंग पे बेस पे होता है। और यहाँ पे जो है टोटली जो है कंप्यूटर से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आते हैं। टोटल साठों के साठों क्वेश्चन जो है आपके कंप्यूटर से रिलेटेड रहते हैं। अब कंप्यूटर से रिलेटेड रहते हैं तो फिर आपको कंप्यूटर्स में पढ़ना क्या है, कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, डिटेल हम Syllabus के ऊपर जो है यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखते रहिए। हम आपको जो है Study Material भी प्रोवाइड करेंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ना तो हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे कि कहाँ से आपको Study Material को डाउनलोड करना है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में डाउनलोड करना है और कैसे उसे पढ़ना है, सब चीज़ हम यहाँ पे आपको बताएंगे। इसके अलावा हम प्रैक्टिस सेट भी आपको यहाँ पे देने वाले हैं। सारा चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे होने वाला है Syllabus के साथ में। तो देखिए, ये मैं इसलिए आप लोगों को दे रहा हूँ कि ताकि आप सबका जो है भला हो सके। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपको इसके लिए चार्ज भी कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में मार्केट में पड़ा हुआ है। आप उसे डाउनलोड करके खुद से पढ़ सकते हैं और इस भर्ती के लिए तैयारी कर सकते हैं। तो आप सबको मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना के बताया हुआ है इस भर्ती के बारे में कि डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली आई हुई है, स्टेनोग्राफर की vacancy आई हुई है। स्टेनोग्राफर की vacancy जो है 13 फरवरी से आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए देखेंगे तो 20 फरवरी से आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं। ऑल इंडिया किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो देखिए दोनों का जो है सिलेक्शन प्रोसेस सेम रहता है। यहाँ पे जो देखेंगे 7 वस्तुनिष्ठ एमसीक्यू प्रश्न पूछे जाते हैं। 1 घंटे का समय आपको मिलता है सॉल्व करने के लिए। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं जिसमें से 50% अंक लाना आपको आवश्यक होता है। तो आपको जो है अगले स्टेप में टाइपिंग या स्टेनोग्राफी आपसे अगली परीक्षा, दक्षता परीक्षा जो है स्किल टेस्ट आपसे लिए जाते हैं। और यहाँ देखेंगे तो कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो पहले आप फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरने के बाद से जो है आपका एक रिटन एग्जाम होगा। तो रिटन एग्जाम का जो Syllabus है वो क्या रहने वाला है हम आपको यहाँ पे डिटेल में समझाने वाले हैं। देखिए, पहले हम थोड़ा सा और जानकारी आपको दे दें कि यहाँ पे जो आपका Syllabus रहेगा वो सारा का सारा जो है ना कंप्यूटर आधारित रहेगा, यानी 60 क्वेश्चन जो आपके रहेंगे सारा का सारा जो है कंप्यूटर से रिलेटेड रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, सारा कंप्यूटर पूरा का पूरा जो है आपको कंप्यूटर ही क्वेश्चंस वहाँ पे दिखाई देंगे। कोई इंग्लिश नहीं, कोई रीजनिंग नहीं, सब चीज़ जो है कंप्यूटर से रिलेटेड आपको जो है यहाँ पे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। अब ये कंप्यूटर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं तो कहाँ से पूछे जाते हैं, इसका Syllabus क्या है, तो यहाँ पे आप देखेंगे परीक्षा का syllabus National Institute of Open Schooling NIOS में डाटा एंट्री ऑपरेटर के Syllabus कोड संख्या 336 के समान होगा। Syllabus निगम की वेबसाइट इतना पर उपलब्ध है। तो हम चलेंगे इस वेबसाइट पे भी, साथ ही साथ हम आपको सबसे पहले दिखाते हैं एनआईओएस का जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो Syllabus है 336, ये आपका कहाँ पे है। तो देखिए, हमने जो है गूगल में सर्च किया, देखेंगे यहाँ पे तो गूगल में यहाँ पे हमने पाया कि ये इसका जो Syllabus है, एनआईओएस जो ऑलरेडी बहुत सारे कोर्स कराता है, इसी में इन्होंने जो डाटा एंट्री ऑपरेटर के भी कोर्स ये लोग कराते हैं। तो इनका जो Syllabus यहाँ पे आप देखेंगे तो मैं Syllabus ऑलरेडी डाउनलोड किया हूँ।
आ, मैं आपको दिखाना चाहूँगा Syllabus ताकि आपको और क्लियर हो सके कि आपको पढ़ना क्या है एक्चुअल में। देखिए ये आपका जो है Syllabus है, देखिए पूरा Syllabus यहाँ पे दे दिया गया बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। अब हम अभी आपको बताएंगे कि एक एक चैप्टर वाइज जो है आप यहाँ पे Syllabus को देख सकते हैं और उसका Study Material भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट में ले सकते हैं। देखिए three three six code data entry operator का जो है सब्जेक्ट है Syllabus. अब यहाँ देखेंगे तो लेसन यहाँ पे क्या क्या पढ़ना है, तो बेसिक ऑफ कंप्यूटर, अभी हम बताएंगे बेसिक ऑफ कंप्यूटर में आपको क्या क्या पढ़ना है। ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ना है, फिर आपको जो है basic of word processing, formatting documents, mail merge, basic of separate sheet यानी एक्सेल आपको पढ़ना है, formatting of separate sheet, formula, function and chart, formula से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। इसके से क्रिएशन प्रेजेंटेशन जो पीपीटी पढ़ना होता है, इंटरनेट पढ़ना होता है। तो यही दस आपके जो है यहाँ पे Syllabus रहते हैं, लेसन्स आपको पढ़ने होते हैं। अब हम बात करते हैं, मान लीजिए आपको इंटरनेट के बारे में पढ़ना है, तो इंटरनेट के देखिए यहाँ पे जो है मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है, ये देखिए, ये देखिए, ये आपका इंटरनेट का पूरा फुल जो है कंप्लीट स्टडी गाइड समझ लीजिए या ये Syllabus समझ लीजिए कि इंटरनेट में आपको क्या क्या पढ़ना है। देखिए ये इंट्रोडक्शन ऑफ इंटरनेट यानी इंटरनेट के बारे में यहाँ पे जो है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अभी मैं बताऊंगा कि इसको आपको कैसे डाउनलोड करना है, वीडियो को लास्ट तक देखिए फ्रेंड्स, ये चीज़ें कोई नहीं बताता है, अगर कोई बताएगा भी ना तो आपसे चार्ज भी कर लेगा, लेकिन यहाँ पे हम जो है इसको बिल्कुल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में बता रहे हैं। या देखिए एप्लीकेशन ऑफ इंटरनेट बताया गया है कि इसका जो है एप्लीकेशन क्या है, इसके अलावा getting internet connection of your computer, किस तरह से इंटरनेट कनेक्शन होता है आपके कंप्यूटर में, यही सब क्वेश्चंस, यहीं से क्वेश्चंस बनते हैं। अगर आप इसे अच्छे से पढ़ लेंगे ना नोट्स तैयार करके, तो आप बिल्कुल जो है अच्छा से जो है आप कर पाएंगे। अब देखिए हम आपको एक और दिखाते हैं कि और डिटेल में हम आपको बताते हैं कि इसके बारे में और आप जो है क्या क्या पढ़ेंगे। देखिए ये आपका जो है प्रैक्टिकल है, आप प्रैक्टिकल के थ्रू भी बहुत सारी चीज़ों को समझ सकते हैं। तो चलिए ये सारा चीज़ कहाँ से मिलेगा, तो देखिए यहीं से आपको मिलेगा। देखिए ये आपको आना है इस वेबसाइट पे, मैं डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, क्लिक करके आप यहाँ पे आ जाएंगे। और बुक वन डाउनलोड करने के लिए यहाँ क्लिक करेंगे तो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आपको पढ़ना है बेसिक ऑफ कंप्यूटर, तो यहाँ इंग्लिश में भी है और यहाँ देखेंगे कंप्यूटर के मूलभूत तथ्य यानी ये हिंदी में है। अब इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। इसके वजह से लर्नर्स का गाइड यहाँ पे आपको मिल जाएगा और यहाँ पे वर्कशीट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप इसे डाउनलोड करके पढ़ेंगे ना प्रॉपर अच्छे तरीके से, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है समझ में आ जाएगा। देख रहे हैं ना, तो ये आपको पढ़ना है और इसी के माध्यम से आपको जो यहाँ पे सब चीज़ जो है तैयारी करना है। अब देखिए यहाँ पे डिटेल Syllabus को समझिए पहले, और यहाँ पे और जो है हम डिटेल में समझते हैं। देखिए यहाँ पे आपको बेसिक ऑफ जो कंप्यूटर पढ़ना है, इसमें आप देखें computer organization, input output device, system software and application software, computer language और कंपाइलर एंड असेंबल, तो ये जो आपको पढ़ने हैं। बेसिक ऑफ सेपरेट शीट में आपको ये सब पढ़ने हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम में देखें, देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे आप पूछ देगा कि मान लीजिए माउस है, तो पूछेगा कि आउटपुट डिवाइस है कि इनपुट डिवाइस है। स्पीकर का बोल देगा कि कोई जो है स्पीकर है वो आउटपुट डिवाइस है कि इनपुट डिवाइस है। तो ऐसे आपके जो है क्वेश्चंस बनते हैं।
ऑपरेटिंग सिस्टम से भी क्वेश्चंस आपके बनते हैं। बेसिक ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग में क्या क्या पढ़ना है, फॉर्मूलाज में आपको क्या क्या पढ़ना है, इतने सारे जो है टॉपिक्स आपको पढ़ने होते हैं। फॉर्मेटिंग वर्कशीट में आपको क्या क्या पढ़ना होता है, इंटरनेट में आपको क्या क्या पढ़ना होता है, यहाँ देखिए तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होती है। मेल मर्ज में आपको क्या क्या पढ़ना होता है, तो ये यहाँ पे देखेंगे तो सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या मैंने जो आपको बताया तरीका, आप इस वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट में सभी चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ आप जो है डायरेक्टली बुक ही डाउनलोड कर सकते हैं और इस बुक को आप फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ सकते हैं। अब देखिए आपको पढ़ना है बेसिक ऑफ कंप्यूटर, तो आप यहाँ या तो अंग्रेजी वाला तो हिंदी वाला, तो मैं अंग्रेजी वाला एक बार डाउनलोड करके आपको जो है दिखा देता हूँ। चैप्टर वन, चैप्टर वन में देखिए ये आपका जो है कंप्यूटर के मूलभूत यानी बेसिक ऑफ कंप्यूटर यहाँ पे आपको बताया गया है। इसमें आप देखेंगे कंप्यूटर क्या है, इसके बाद से कंप्यूटर की संरचना, इसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो प्रश्न बनते हैं, देखिए यहाँ पे देखिए किस तरह से प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो इसी तरह से क्वेश्चंस आपके रहते हैं, चार में से कोई एक सही होगा और इन्होंने ऑलरेडी नीचे में आंसर भी दिया हुआ है। आप देखिए यहाँ पे इनपुट आउटपुट जो है उपकरण के बारे में इन्होंने बताना यहाँ पे शुरू कर दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे पढ़ेंगे। इसके अलावा देखेंगे ये सब बताया है एग्जाम्पल के तौर पे आपको कौन सा आउटपुट है, कौन सा इनपुट है, और यहाँ पे आपको है बताना भी है। देखिए इनपुट उपकरण, आउटपुट उपकरण, ये सब चीज़ आपको होता है। माउस, लाइट पेन, ये सब देख रहे हैं ना, ऑप्टिकल स्कैनर, क्या चीज़ें होती है। तो ये सारी चीज़ों को आप पढ़ेंगे और नीचे में आपको प्रैक्टिस का क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा, कुछ क्वेश्चंस, और साथ ही साथ आप यहाँ पे सब चीज़ जो है देख पाएंगे। तो आप इस तरह से जो है पहला चैप्टर कंप्लीट करेंगे। उसके बाद से आपको जो दूसरा चैप्टर कंप्लीट करना है, आप चाहे तो अंग्रेजी में, आप चाहे तो अंग्रेजी हिंदी में, तो मैं ऑपरेटिंग सिस्टम का अंग्रेजी वाला डाउनलोड कर लेता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें आपको किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम इंट्रोडक्शन यहाँ दिया हुआ है, ऑब्जेक्शन। देखिए जिसको हिंदी में पढ़ने का मन है वो हिंदी में पढ़ेगा, जिसको इंग्लिश में पढ़ने का मन है वो इंग्लिश वर्जन में पढ़ेगा। देख रहे हैं ना, यहाँ पे बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है समझा समझा के आपको बताया गया है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। देख रहे हैं ना, तो बहुत ही ईजी तरीका है। ये सारा का सारा मटेरियल मैं आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया हूँ। सारा मटेरियल आप जो है डाउनलोड करिए और डाउनलोड करके आप इसे पढ़िए और एक एक चैप्टर जो है दो दिन तीन दिन में आप कंप्लीट करिए। जैसे पहला आपने चैप्टर कंप्लीट कर लिया, अब इससे रिलेटेड यहाँ पे आप एल जी वन और डब्ल्यू एस वन और डब्ल्यू एस वन ये सब आप डाउनलोड करके पढ़ेंगे। इसके बाद से यहाँ पे आप वीडियो भी देख सकते हैं, कहीं कहीं वीडियो भी आपको मिलेगा अगर नहीं समझ में आ रहा तो। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल रही है। अब दोनों का Syllabus सेम है, स्टेनोग्राफी का भी Syllabus सेम है और आपका डीओ का भी Syllabus सेम है। तो इन दोनों का जो है आप यही Syllabus के थ्रू जो है आप यहाँ पे अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये सारा प्रोसेस है फ्रेंड्स, I hope आप लोग समझे होंगे। अब यहाँ देखिए इन्होंने जो सैंपल क्वेश्चन पेपर भी दे दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करिए। Marking scheme and question paper का डिजाइन वगैरह भी सब चीज़ इन्होंने दे दिया हुआ है, तो आप उसको डाउनलोड करिए और प्रैक्टिस करिए, जितना चाहे हो सके उतना प्रैक्टिस करिए। इसके अलावा यूट्यूब पे जाइए, सर्च करिए कि जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर के जो है क्वेश्चंस हमें चाहिए, तो वो वहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। लेकिन मैंने जो आपको ये दे दिया ना, ये रामबाण है, इसे आप अच्छे से पढ़ लेंगे ना, हिंदी इंग्लिश दोनों वर्जन में है, तो आप बेल्ट्रॉन के ना 60 जो क्वेश्चन है उसमें से 45 प्लस आप इजीली जो है करके आ जाएंगे, 45 प्लस। जी हाँ, जो पढ़ने वाला बंदा है ना, यही बस आपको पढ़ना होता है, यहीं से क्वेश्चन ही बनते हैं। तो पूरा Syllabus के साथ जो है पूरा Study Material मैंने आपको दे दिया। अब आपके हाथ में है कि ये जॉब आपको चाहिए कि नहीं चाहिए। तो आप यहाँ डाउनलोड करिए और सभी को PDF में कन्वर्ट कर लीजिए। लेसन 1, लेसन 2 ऐसे करके, लेसन 1 है, लेसन 2 है, लेसन 3 है, 4 है, ऐसे करके आप जो है करिए और करके उसे आप जो है बिल्कुल अच्छे से स्टडी करिए, नोट्स भी क्रिएट करते जाइए, क्वेश्चन वगैरह भी क्रिएट करते जाइए। तो जहाँ भी क्वेश्चन आपको आएंगे सारा का सारा यहीं से क्वेश्चन आपके जो है बनने वाले हैं। समझ में आ गया फ्रेंड्स? तो ये सारी जो है इन्फॉर्मेशन थी, जो भी कैंडिडेट्स डाटा एंट्री ऑपरेटर की तैयारी कर रहा है या स्टोनो की तैयारी कर रहा है, वो यहीं से जो है अपना ये करेगा। तो आप समझ गए रिटन एग्जाम। अब बात आती है मंगल फॉन्ट। देखिए मंगल फॉन्ट और कुर्ती थोड़ा सा अंतर होता है। रेमिंगटन गेल कीबोर्ड का लेआउट रहता है, उसी पे आपको टाइपिंग होता है। हिंदी में आपको जो है 25 वर्ड पर मिनट और अंग्रेजी में 30 वर्ड पर मिनट आपको जो यहाँ पे टाइपिंग ली जाती है। तो आप इसी को ध्यान में रखते हुए आप जो है टाइपिंग भी रेगुलर करेंगे। कम से कम 2 से 3 घंटा आपको टाइपिंग पे ध्यान देना है और बाकी जो है आप मतलब 6 से 7 घंटा अगर जो है या 8 घंटा तक जो है अगर आप पढ़ाई कर लेते हैं कंप्यूटर वाला, तो बिल्कुल आप 1 मंथ में ये सारा चीज़ जो है कंप्लीट कर लेंगे और आपकी स्पीड भी अच्छी हो जाएगी। और एक सॉफ्टवेयर आता है मार्केट में बहुत सारा, अगर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा तो हम टाइपिंग वाला सॉफ्टवेयर अलग से लेकर आ जाएंगे कि कहाँ से आप जो है टाइपिंग की तैयारी करेंगे, कौन से सॉफ्टवेयर से तैयारी करेंगे, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी जो है रेमिंगटन गेल और मंगल फॉन्ट ही मिल देगा आपको। वहाँ से आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा अपने टाइपिंग को लेकर, तो टाइपिंग भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो 2 से 3 घंटा मतलब अंतराल करके, 45-45 मिनट का अंतराल करके, 3 बार 4 बार, सुबह शाम दोपहर ऐसे करके आप टाइपिंग को करिए। और उसके बाद से आप जो है 6 से 8 घंटा जो है ये आपको जो एमसीक्यू है जो 50% आपको लाना है, 60 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, उसके ऊपर आप फोकस करें। जो रिटन एग्जाम है, जो कि मैंने आपको बताया Syllabus, यही Syllabus आपका रहेगा। इसी Syllabus को ध्यान में रखते हुए आप अपनी तैयारी को करिए, जो कि मैंने आपको पूरे अच्छे से डिटेल में दे दिया, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में दे दिया। तो आप यहाँ से डाउनलोड करिए Syllabus को और आप पढ़िए। तो I hope friends आपको जो इस वीडियो से बहुमूल्य जानकारी मिली होगी। अगर आपको अच्छा जानकारी मिला है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और और किसके ऊपर आपको जानकारी चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे उसके ऊपर वीडियो लाने के लिए। बाकी का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप क्लिक करके डाउनलोड करिए और उसे पढ़िए अच्छे से, आपका इजीली जो निकल जाएगा, उतना टफ भी नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चंस आपके कंप्यूटर से बनते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।